Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज जो मेरा ये UGC NET का जो मैं एक सीरीज़ करा रही हूँ क्वेश्चंस की, उसका ये मेरा थर्ड पार्ट है और इसमें फिर से मैं ट्वेंटी क्वेश्चन लेके आई हूँ विद डिटेल। आप लोग को ये मेरी सीरीज़ पसंद आ रही है तो मैं इसी में कंटिन्यू हूँ। तो फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहले आपको क्वेश्चन पढ़ के लग रहा होगा कि कितना इजी क्वेश्चन मैडम ने पहले वाला दिया है। चंडीगढ़ का डिज़ाइन तैयार किया था, ठीक है। इसके लिए एक बात बता दें, चंडीगढ़ का डिज़ाइन तैयार किया था, you all know about Le Corbusier या ली कार्बुजे, ठीक है। तो आप लोगों ने इनका नाम सुना होगा, बट ये मैंने इसलिए क्वेश्चन रखा है क्योंकि इनका जो नाम था एक्चुअल में वो बोला जाता था चार्ल्स एडवर्ड जीन या जीन एडवर्ड, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने पिछले पेपर में एक दो में देखा, मतलब एक में देखा कि जीन एडवर्ड नाम से पूछा गया है, बट अगर नाम आपको पता है कि ला कार्बुजे या ली कार्बुजे जिन्होंने चंडीगढ़ का डिज़ाइन किया है उन्हीं को जीन एडवर्ड बोलते हैं, तो आसानी था। बट जिन बच्चों को नहीं पता है उनके लिए बता दें कि आपको दोनों नाम याद रखने हैं, ऐसे करके एक बार क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो जीन एडवर्ड जो खुद को ली कार्बुजे कहलाना पसंद करते थे, मीन्स उनका जो नाम था वो फेमस था ली कार्बुजे के नाम से, और इन्हीं ने ही चंडीगढ़ का डिज़ाइन तैयार किया था। सेकंड चीज़ क्या है, ये तो पता है क्योंकि ये आर्किटेक्ट थे और डिज़ाइन मतलब बिल्डिंग्स वगैरह की बनाते थे, तो एक स्विस फ्रांसीसी थे, ठीक है, स्विस फ्रांसीसी थे। और उसके बाद क्या था, एक आर्किटेक्ट थे, रचनाकार थे, नगरवादी लेखक और रंगकार, मीन्स वही एक आर्टिस्ट थे, ठीक है, आर्किटेक्ट थे, डिज़ाइनर थे, अर्बन प्लानर थे, मतलब जो छोटी छोटी वो बनते हैं ना उसके प्लान मतलब बनाते, जैसे आर्किटेक्ट होते हैं वही एक अर्बन प्लानर मीन्स जो जगह होती थी कई बार उसके कौन सी जगह पे क्या होना चाहिए, किस जगह क्या होना चाहिए, तो इस तरीके से ये अलग-अलग तरीके के डिज़ाइन और पैटर्न बनाते थे। एज अ राइटर भी ये फेमस रहे, जिन्हें आजकल आधुनिक आर्किटेक्चर या अंतर्राष्ट्रीय शैली कहा जाता है। मीन्स वही जो आर्किटेक्चर है जिसे हम अब आज के टाइम में क्या करते कहते हैं, मॉडर्न आर्किटेक्चर या अंतर्राष्ट्रीय शैली कहा जाता है। इनका जन्म हुआ था स्विट्जरलैंड में, लेकिन तीस वर्ष की आयु में फ्रांसीसी के नागरिक, मीन्स वही इसीलिए स्विस बोला कि जन्म कहाँ हुआ था, स्विट्जरलैंड में, बस इन्होंने काम कहाँ की नागरिकता ले ली थी, फ्रांस की, ठीक है। तो फेमस जगह इनके लिए क्या क्या थी काम करने की, इन्होंने यूरोप में, भारत में, रशिया में, उत्तर व दक्षिण अमेरिका में इनकी एक एक जो इन्होंने डिज़ाइन तैयार की थी वो है, ठीक है।
एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है इनकी, ये देखिए मैंने दोबारा लिख दिया I think, ये एक नगर नियोजक मीन्स वही आर्किटेक्ट, चित्रकार, मूर्तिकार, लेखक व आधुनिक फर्नीचर रचनाकार भी थे। मीन्स जो मॉडर्न जो फर्नीचर अलग अलग तरीके से अच्छे अच्छे बनते हैं उसके डिज़ाइन भी ये बनाते थे। तो कई चीज़ें निकल के आ गई इनके लिए। देखिए ये है हमारा open hand mountain in Chandigarh में, ठीक है, ये इन्हीं ने डिज़ाइन किया। तो चंडीगढ़ तो वैसे भी पूरा इन्हीं ने डिज़ाइन किया। अब चंडीगढ़ से रिलेटेड अगर अलग अलग भी कोई चीज़ पूछता है तो आप इसको याद रखिएगा। अदर वर्क में देख लेते हैं इनके क्या क्या है। ये आपको एज it is ऐसे ही पढ़ना है, इसको हिंदी में लिखने का कोई मतलब नहीं था। यूनाइटेड नेशन का जो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क सिटी यूएस में, वो इन्होंने डिज़ाइन किया। विला सेवो सयोव ये फ्रांस में, ये भी इन्हीं ने डिज़ाइन किया। बिल्डिंग इन अहमदाबाद में भी डिज़ाइन की बिल्डिंग। और लास्ट जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो है हमारा चंडीगढ़ का। तो चंडीगढ़ के मैंने अलग अलग नाम लिख दिए हैं, इसमें से अगर कुछ भी आता है तो ये सब किसने डिज़ाइन किया हमारा, किसने प्लान किया था, ला कार्बुजे ने, ठीक है। पैलेस ऑफ जस्टिस है, म्यूजियम है वहाँ का जो, और फिर गवर्नर पैलेस है, पैलेस ऑफ असेंबली है, कॉलेज ऑफ आर्ट है, ये सारे का सारा किसने डिज़ाइन किया है, ली कार्बुजे ने, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है मेन इनकी, ये याद रखिएगा, ये आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है। ईयर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ये है कि कौन सी बिल्डिंग में भी अगर अलग से पूछ लिया और थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए तो आपको आसानी रहेगी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा डेकोपेज होता है, ठीक है। डेकोपेज क्या होता है, ये इसको बोलते हैं हिंदी में कटिंग आउट, ठीक है, लेआउट, जैसे कट कटिंग लेआउट होते हैं उसको बोलते हैं कटिंग। तो ये एक तरीके से टेक्निक होती है जब हम किसी सरफेस में यानी किसी माध्यम में, जैसे लकड़ी या धातु या कांच, किसी भी प्रकार का जो हमारा सरफेस होता है उस पर जब हम कट मतलब मीन्स किसी भी चीज़ को कटिंग करके लेआउट उसके अलग अलग तरीके से कटआउट जो होते हैं ना, एक तरीके से किसी भी चीज़ को हम चिपका के जब बनाते हैं उस टेक्निक को हम बोलते हैं डेकोपेज, ठीक है। ये अलग अलग मीडियम हो सकते हैं, कुछ भी हम पेपर चिपका सकते हैं, फ्लावर की कटिंग करके चिपका सकते हैं। तो देखिए विशेष पेंट प्रभाव, सोने की पत्ती या अन्य सजावटी तत्वों के संयोजन में रंगीन पेपर कटआउट चिपकाकर, मीन्स ऐसा नहीं है कि कोई एक पेपर में, जैसे एक लकड़ी है, लकड़ी के ऊपर एक कोई पेपर चिपका के कोई डिज़ाइन बना रहे हैं, तो पेपर के अलावा भी हम और अलग अलग तरीके से जो चीज़ें होती हैं उनको अगर हम जो डेकोरेटिव ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसको अगर चिपका के हम जो काम करते हैं तो उसको बोलते हैं हम डेकोपेज, ठीक है। तो इसमें अलग अलग टेक्सचर मतलब हो सकते हैं, अलग अलग सरफेस हो सकते हैं। सरफेस में आप लकड़ी का यूज़, धातु का यूज़, मतलब कोई भी सरफेस इसमें यूज़ होता है तो इसको बोलते हैं हम डेको पेज, ठीक है। कटआउट मीन्स वही कागज़ के रूप में काटने और चिपकाने की कला को बोलते हैं। और फिर लास्ट में उसकी फिनिशिंग की जाती है, जैसे उसको जो लाख बोलते हैं ना, लाख और वार्निश के साथ उसकी कोटिंग करते हैं तो वो फिक्स हो जाता है। एक एग्जाम्पल ये देखिए, जैसे इसमें कट आउट करके ऐसे लगा के बनाया है और फिर उसको एकदम फिनिशिंग करी गई है, उसको घिस घिस के एकदम क्लियर कर दिया गया है। तो किसी भी चीज़ को बेसिकली चिपका के या काट कर उसमें किसी सरफेस पे लगा के जब डेकोरेट करके बनाते हैं तो उसको बोलते हैं हम डेकोपेज। नेक्स्ट है हमारी जापनिंग होती है, ठीक है, जापनिंग होती है। जापनिंग एक ऐसी प्रक्रिया होती है, इसमें क्या था, जो यूरोपीय लोग थे उन्होंने जो एशियाई महाद्वीपों में जो जो टेक्निक थी कला से संबंधित, जो जो शैलियाँ थी, उसकी एक तरीके से कॉपी करने के लिए, नकल करने के लिए लाख, लाख शब्द आपने सुना होगा, लाख और रेजिन। रेजिन क्या होता है, एक तरीके से एक चिपचिपा पदार्थ होता है, केमिकल वो होता है, उसके साथ फर्नीचर को सजाते थे, ठीक है। तो इस टेक्निक को बोलते थे हम जैपनिंग। मीन्स हमें ये बस याद ध्यान रखना है कि जैपनिंग क्या है, एक तरीके से ये एक टेक्निक है, ना कि कोई एक पर्टिकुलर मतलब कोई टूल नहीं है, या जापनिंग मीन्स जापानी कला से संबंधित कोई ऐसी आ, कोई शब्दावली नहीं है, बट ये जापनिंग क्या होती है, एक ऐसी टेक्निक होती है जिसको उन लोगों ने कॉपी करने के लिए एशियाई महाद्वीप में जो जो शैलियाँ होती थी वो यूरोपीय लोगों ने उसको क्या किया था, कॉपी करने के लिए लाख और रेजिन का यूज़ करके अपने प्राचीन फर्नीचर को सजाते थे, ठीक है। ये देखिए एक एग्जाम्पल ये है, ठीक है। ये क्या है, एक जापान पॉकेट वॉच है फ्रॉम एटीन्थ सेंचुरी की। ये देखिए पॉकेट वॉच है, इसको इन्होंने कैसे डेकोरेट किया है। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है हमारा, वॉल्टर एडोल्फ जॉर्ज ग्रोपियस प्रसिद्ध हैं, इनके बारे में पहले पूछा गया है मैचिंग में, ठीक है। तो वॉल्टर एडोल्फ जॉर्ज ग्रोपियस क्या है, ये जर्मन आर्किटेक्ट और बॉहॉस, बॉहॉस स्कूल आपने सुना होगा जर्मनी का, स्कूल के संस्थापक थे, ठीक है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय शैली के वास्तुकार भी थे। इनका एक चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है कि जो इनका हाउस था द ग्रोपियस हाउस, ऐतिहासिक न्यू इंग्लैंड के स्वामित्व वाला एक ऐतिहासिक हाउस संग्रहालय हो गया। मीन्स जो इनका घर था वो अब एक हिस्टोरिकल प्लेस के रूप में फेमस है वहाँ पे इंग्लैंड में, जो कहाँ पे है, लिंकन मैसाचुसेट्स संयुक्त राज्य अमेरिका में 68 ब्रेक बेकर ब्रिज रोड पर स्थित है, ठीक है। ये देखिए इनका ये घर है जिसको अब म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया गया है। मेन क्या है, ये ग्रोपियस क्या है, एक वास्तुकार हैं और कई बार ग्रोपियस हाउस के बारे में भी जैसे पूछा गया है तो ये इनका एक इनका घर था, यहाँ पे अपनी वाइफ और बच्चों के साथ रहते थे, जो अब एक म्यूजियम में और एक ऐतिहासिक स्थल हो गया है, ठीक है। और इम्पॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि बॉहॉस स्कूल के संस्थापक में थे और जर्मन वास्तुकार हैं। इतना आपके लिए सफिशिएंट है। अंकल सैम का फेमस पोस्टर बनाया था। अंकल सैम, ये देखिए अंकल सैम का ये है पोस्टर, ठीक है। ये अंकल सैम का फेमस पोस्टर किसने बनाया था? James Montgomery Flagg. ये मैचिंग में इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आए हैं, किसका पोस्टर है। फोटोग्राफी के भी अलग-अलग जो टाइटल होते हैं, जो आप लोग नेट पे सर्च करके उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। कई बार फोटोग्राफी के भी टॉपिक पूछे जाते हैं, मतलब टॉपिक मीन्स उसका टाइटल जो होता है फोटोग्राफी से रिलेटेड, जो फेमस फेमस फोटोग्राफी रही हैं यूरोप की, उससे भी कई बार क्वेश्चन बन के आया है और उसका नाम दे के पूछा गया है और या सीक्वेंस मिलाने को दिया गया है, तो आप उसको ज़रूर एक बार पढ़िएगा। तो ये जो है एक अंकल सैम का पोस्टर, ये किसने बनाया था? ये जेम्स मॉन्टगोमरी फ्लैग। ये नाम इस टाइप से आते हैं और पूछा जाता है कि ये क्या थे, या इनका फेमस अगर पूछा पोस्टर दिया या कुछ और दिया तो वो मैचिंग में भी आता है। तो ये एक अमेरिकी कलाकार, कॉमिक्स कलाकार और चित्रकार थे। उन्होंने फाइन आर्ट पेंटिंग से लेकर कार्टूनिंग तक मीडिया में काम किया, सारे उसमें काम किया है। और लेकिन फेमस किस लिए हुए थे? ये बेसिकली जो पॉलिटिकल रिलेटेड जो राजनीतिक क्षेत्र है उसके पोस्टर के लिए ये बहुत ज़्यादा नाम इनका आता है। तो अब मैं भी मैचिंग में इस टाइप से भी पूछ सकता है, तो हमें पता है किसका नाम आता है, जेम्स मॉन्टगोमरी फ्लैग का, ठीक है। सिलेबस बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे आर्टिस्ट हैं, बहुत सारे आर्किटेक्ट भी हैं, क्योंकि अलग-अलग डिज़ाइन, अलग-अलग फोटोग्राफर हैं फेमस, और मोस्टली जो यूरोप के होते हैं तो उनके नेम भी थोड़े टफ होते हैं। तो इतना ज़्यादा कोर्स, इतनी ज़्यादा सिलेबस में चीज़ें होती हैं, बट हमें क्या करना है फोकस, जितनी चीज़ें हमें नई से नई मिल रही हैं ये हमें नोट डाउन करते रहना है। यही मेरे नोट्स बनते हैं आगे जाके हमारी, ऐसे जो बच्चे अभी स्टार्टिंग कर रहे हैं उनके लिए बता रहे हैं, क्योंकि बहुत लोगों ने तो अपने नोट्स ऑलरेडी बना रखे होंगे। ये जो एक एक करके हम पढ़ते जाते हैं, नई नई चीज़ें जुड़ती जाती हैं, नई नई आर्टिस्ट, अगर इवन हमने एक बार भी नाम पढ़ लिया और वो हमारे सामने अगर कहीं पे मैचिंग में भी आ गया, बट हमने जस्ट रीडिंग की है, ये ज़रूरी नहीं है कि हमने उनकी पूरी ए, मतलब बायोग्राफी याद कर लिया, पूरा सब कुछ उनके सारे काम याद कर लिए, बट अगर हमें एक सिंगल क्लू भी मिल जाता है तो हमारे लिए वो क्वेश्चन आसान हो जाता है। तो इवन हमें नाम ज़रूर पढ़ लेने हैं, जो जो जितने नाम हमें जहाँ से भी मिलना है, टफ ज़रूर होते हैं, बट अगर आपने एक बार पढ़ा है तो मेमोरी में वो कहीं ना कहीं होता ज़रूर है, ठीक है। तो द बराक ओबामा होप, ये भी एक फेमस पोस्टर है, किसने बनाया था? ये क्वेश्चन ऐसे तो नहीं आया, बट इसमें ये शेपर्ड फेरी के बारे में पूछा है। तो शेपर्ड फेरी जो है इन्हीं इन्हीं ने बनाया है, डिज़ाइन किया है, जब 2008 में जो वो प्रेसिडेंट का इलेक्शन था उनका, ओबामा का, उस टाइम का ये इन्होंने अभियान चला था, उसमें इन्होंने बनाया था। कलर कैसा देखिए, लाल नीले रंग के हल्के टोन से और गहरे रंग के साथ पूरा किया है। देखिए नीचे लिखा है होप, तो ये किसने बनाया था हमारा सेपर्ड फेयरी, ठीक है। नाम ध्यान से पढ़ लीजिएगा, सेपर्ड फेयरी हिंदी में भी लिखा है बट इंग्लिश में भी ध्यान से पढ़िएगा। नेक्स्ट है कोलोजियम क्या है। कोलोजियम आप आ, मतलब बहुत बार आया हुआ है कोलोजियम के बारे में, ये मैचिंग में ज़रूर आता है या कई बार ये सीक्वेंस में आया है। तो कोलोजियम तो बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे है ये? इटली में, ठीक है। इटली शहर के केंद्र में बीचों बीच है ये। क्या है ये? एक एम्फी थिएटर है, ठीक। कोलोजियम एक कोई बिल्डिंग नहीं है, ये एक एम्फी थिएटर है। पूछा जाता है एक मतलब ओवल शेप में, अंडाकार शेप में एम्फी थिएटर है। और ये अभी तक मीन्स अब तक का ये सबसे बड़ा जो प्राचीन मीन्स पुराना एम्फी थिएटर माना जाता है। आज भी इसको मतलब ये इतना पुराना हो गया है तब भी दुनिया में सबसे बड़ा स्टैंडिंग एम्फी थिएटर है। हालांकि बहुत से भूकंप आए और इसको लोगों के द्वारा, कुछ जो वैसे लोग होते हैं उनके द्वारा, लुटेरों के द्वारा इसको काफ़ी हद तक बर्बाद भी किया गया, बट अभी भी टाइम क्या है सेवेंटी से एट्टी के करीब का एडी, और अभी भी इम्पीरियल रोम का एक प्रतिष्ठित प्रतीक है, ठीक है। इससे दूसरी चीज़ क्या है, जो सेवन वंडर्स हैं उसमें भी इसे स्थान मिला है। तो कोलोजियम एक तो ये हो गया, मतलब इसमें तीन चार पॉइंट निकल आए। सबसे बड़ी बात कि ये सबसे बड़ा है, प्राचीन एम्फी थिएटर है जो आज भी है। और क्या है दूसरा चीज़ इसकी क्या है, सेकंड खासियत की जो सेवन वंडर्स हैं इसमें भी ये सूचीबद्ध है। थर्ड है कि कोलोसियम को पाँच सेंट यूरो का जो सिक्का होता है वहाँ इतावली, उसमें भी इसको दर्शाया गया है। तो इसकी ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ये देख लीजिए कैसा बना हुआ है वृत्ताकार, ठीक है। ये बहुत बड़ा एम्फी थिएटर है। नेक्स्ट है पेडेस्टल साफ्ट का शास्त्रीय वास्तुकला में क्या महत्व है। पेडेस्टल अलग है, साफ्ट अलग है, मैंने कॉमा लगा दिया है। का शास्त्रीय वास्तुकला में क्या महत्व था? शास्त्रीय वास्तुकला से मीन्स यहाँ पे है हमारा ग्रीक कला से। और आपको बता दें कि यूरोपियन आर्ट में ग्रीक कला बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन फंसते हैं हर बार, नेट में हमेशा इससे क्वेश्चन आता ज़रूर है, क्योंकि इसमें जो इसका आर्किटेक्चर है ये बहुत ज़्यादा फेमस था। मीन्स इसमें कैसे टेम्पल बने, कैसे उसके चर्च के वो बने, यहाँ के जो वो कॉलम्स आप अभी मैं दिखाऊंगी, इसमें कॉलम्स ये बहुत ज़्यादा फेमस रहे हैं। ये देखिए पेडेस्टल क्या होता है, जो ग्रीक कला में आपने अभी दिखाऊंगी पिक्चर तो ज़्यादा समझ में आएगा। शास्त्रीय वास्तुकला में स्तंभ, मूर्ति, फूलदान आधार को कहते थे, मतलब किसी चीज़ के बेस को बोलते थे पेडेस्टल, ठीक है। आधार वर्गाकार, अष्टकोण या वृत्ताकार हो सकता है। जो बेस होता था वो किसी भी डिज़ाइन में हो सकता था, मीन्स उसका शेप कोई भी हो, या तो स्क्वायर हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता था। तो ये होता है एक तरीके से जो पेडेस्टल है वो हमारा क्या होता है, एक बेस होता है किसी भी जैसे जो खंबे पिलर जैसे होते हैं उसके नीचे का जो बेस होता है बेसिकली उसको बोलते थे। और ये यूरोपीय आर्किटेक्चर में ये जो अलग अलग ये नेम है ना, पेडेस्टल है, सेफ्ट है, कॉलम है, ऑर्डर है, ये सब बहुत ज़्यादा आता है। साफ्ट, साफ्ट क्या होता है? आधार पर टिकी हुई है एक लंबा संकीर्ण ऊर्ध्वाधर सिलेंडर, मीन्स वही जो मैं अभी दिखाऊंगी, कॉलम जैसा एक होता है जिसे कुछ क्रमों में फ्लूटिंग ऊर्ध्वाधर खांचे के साथ जोड़ा जाता है। साफ्ट थोड़ा अंदर की ओर भी पतला और यह ऊपर की तुलना में नीचे की तरफ चौड़ा हो जाता है। अब हम पिक्चर देखेंगे तो ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। ये देखिए बेस जिसे पेडेस्टल बोलते हैं, नीचे वाला, इसके ऊपर ये जो अब ये लंबा लंबा रखा है, ये जो स्क्वायर मतलब स्टैंडिंग लाइन में देखिए जहाँ साफ्ट लिखा है, ये पिलर जैसे अभी जो ग्रीक आर्किटेक्चर में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है, तो इस टाइप की ही सारी वहाँ पे स्टाइल थी। और सेकंड चीज़ क्या है कि यहाँ पे आपको एक चीज़ और क्लियर कर दे तो जो ग्रीक आर्किटेक्चर था वो हमारा तीन तरीके से, मीन्स तीन तरीके से उसका विकास हुआ है। एक तरीके मतलब आपने उसका नाम सुना होगा, वो है डोरिक, आयोनिक और कोरिंथियन, ठीक है। ये तीनों ऑर्डर में पूरे जो ग्रीक कला का विकास हुआ है। और इनसे पूछा जाता है कि डोरिक में क्या होता है, आयोनिक में क्या होता है या कोरिंथियन में क्या होता है। अभी बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको पिक्चर में दिखाती हूँ। ये देखिए कोरिंथियन है, ठीक है, जो ये स्टाइल है, मीन्स इसमें कोरिंथियन में क्या होता था, ज़्यादातर अलंकरण बहुत होता था, ठीक है। अब ये पिक्चर से समझते हैं, तीन पिक्चर हैं यहाँ पे। सबसे पहले चलते हैं डोरिक ऑर्डर। स्टार्टिंग कहाँ से हुई? डोरिक ऑर्डर, फिर आयोनिक और थर्ड नंबर पे कोरिंथियन। ये नीचे वाला हमारा जो हो गया, इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल है, अभी आपको इतना डिटेल नहीं पढ़ना है, आप आप चाहे तो देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो ये पिलर जैसा है ना बीच का, ये देखिए ये जो पिलर जैसा है और इसके ऊपर जो है ये अलग अलग बोला जाता है। इसमें ये पूछा गया है एबाकस क्या होता है इसका, या ट्राइग्लिप्स क्या होता है, ये ए, मतलब सीक्वेंस मिलाने में कई बार इसको पूछा गया है, ठीक। तो आप नेट से और ज़्यादा डिटेल में इसको सर्च कर लीजिएगा, किस चीज़ कौन सी पिक्चर में क्या चीज़ कहाँ पर है, एटलीस्ट ये आप देख लीजिएगा। तो इसमें क्या है, जो सबसे पहले ये हो गया हमारा बेस, ये ऐसे पिलर जैसा है और उसके ऊपर ये ट्रायंगल शेप में होता है। और फिर ये जो बीच में दिख रहा है ना आपको, जहाँ ब्लैंक है स्क्वायर जैसा, यहाँ पे जब मतलब प्लेन डिज़ाइन होती थी ऐसे, उसमें कोई ज़्यादा अलंकरण या कुछ नहीं होता था, तो ये हो गई हमारी डोरिक ऑर्डर। सेकंड आता था हमारा आयोनिक ऑर्डर। आयोनिक ऑर्डर में क्या होता था, जो ये देखिए प्लेन है ना, ये अब थोड़ा सा राउंड हो गया है, थोड़ा सा इसमें मतलब एक तरीके से इसको ये देखिए घुमा के बनाया गया है पिलर पे, और ये पहले वाले में क्या है एकदम स्ट्रेट है, इसमें कोई डिज़ाइन नहीं है, ऐसे सपाट है एक तरीके से, और इसमें थोड़ा सा घुमा दिया है पिलर को। थर्ड जो है हमारा, थर्ड में क्या हो गया, कोरिंथियन ऑर्डर में क्या हो गया हमारा, जो ये होता था बेस इसके ऊपर जो है पिलर के ऊपर, इसमें बहुत ज़्यादा डिज़ाइन वगैरह अलग अलग मोटिव डेकोरेटिव इसको कर दिया। तो तीनों में आपको इसको साफ दिख रहा है यहाँ पे कि ये एकदम प्लेन है फर्स्ट वाला, ठीक है, ये इसको डोरिक हो गया। सेकंड हो गया हमारा आयोनिक, इसमें क्या होता है एक तरीके से ऐसे घुमा हुआ है। थर्ड हमारा हो गया जो कोरिंथियन, इसमें हमारा बहुत ज़्यादा डिज़ाइन वगैरह होती है, ठीक है। और पेडिमेंट पूछा जाता है, पेडिमेंट किस में होता है, पेडिमेंट ये देखिए, ये जो सबसे ऊपर देख रहे हैं आप ट्रायंगल शेप में, ठीक है, ट्रायंगल शेप में इसको बोलते हैं हम पेडिमेंट, ठीक। मैं बाद में ग्रीक कला को और अच्छे से पढ़ाऊंगी आप लोगों को, अभी टाइम बहुत कम है, जितना इम्पोर्टेंट है वो चीज़ें मैं अभी कवर कर रही हूँ, क्योंकि ग्रीक कला बहुत अच्छी है, बहुत टफ भी है, बट अगर एक बार समझ में आ गई तो आप उसको कभी नहीं भूलोगे। ग्रीक कला का जो आर्किटेक्चर है वो बस पिक्चर से देख के हमें समझना है, उसके बाद उसके कितने भी नाम टफ हो हमें अपने आप याद हो जाते हैं। अभी आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो मे भी आपको बहुत चीज़ें टफ लग रही हैं, इसलिए मैंने इतना ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं किया, मेन मेन बता दिया आपको, ये सारी चीज़ें आती हैं इसमें। और ये नेम तो आपको अगर पता है कि हाँ ये, तो अगर कुछ नहीं भी है तो ये पता है कि हाँ ये आर्किटेक्चर से रिलेटेड कोई वर्ड है, ठीक है। तो साफ्ट क्या हो गया, साफ्ट ये देखिए जो ये है ना, ये बना हुआ है साफ्ट, ये हो गया पिलर जैसा जो बीच का हिस्सा होता है इसको बोलते हैं साफ्ट। नीचे वाला हो गया हमारा जो अभी मैंने इसमें पढ़ाया आपको, देखिए पहले इसमें देख लेते हैं पेडेस्टल, ठीक है। ये देखिए ये सारी चीज़ें इसके भी अलग अलग डिवाइडेशन किए हैं, ये साफ्ट के ऊपर भी, बट इतना अभी हमें डिटेल में नहीं पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें हमारी इससे जुड़ी हुई हैं ग्रीक आर्किटेक्चर से। और जितना भी वहाँ पे बिल्डिंग बनी है, टेम्पल बने हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें इसी कॉलम, मतलब इसको पूरा कॉलम बोलते हैं, इससे ही बनी है तीनों। नेक्स्ट है बबून एंड यंग मूर्ति शिल्प है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। बबून एंड यंग किसकी मूर्ति शिल्प है, ये हमारी पाब्लो पिकासो की है। पिकासो ने क्योंकि मूर्ति शिल्प भी बनाए हैं, आप लोग को पता होगा। ये क्या था, एक कांस्य मीन्स ब्रॉन्ज में ढाला गया है। इसके लिए इंटरेस्टिंग चीज़ क्या थी कि इन्होंने अपने बेटे, मतलब पिकासो ने अपने बेटे क्लाउड से उनकी गाड़ी जो टॉय होती है, टॉय कार होती है, वो लेके फिर उसके ऊपर कास्ट करके इसको बनाया था। इसको देखते हैं इसमें क्या है। इसमें उस आ, मतलब कांस्य में ढाला गया है, उसका चेहरा दो खिलौना कारों से बना था, एक सीधा दूसरा उल्टा। अभी पिक्चर दिखाते हैं। पिकासो ने अपने बेटे क्लाउड से उधार लिया था और उसकी पूंछ को उन्होंने क्या किया था, एक ऑटोमोबाइल स्प्रिंग थी बबून के कान कप के हैंडल से बने थे। उसका गोल पेट एक बड़ा जग था जिसके हैंडल उसके कंधों के आकार का है। पिकासो ने अक्टूबर 1951 में वेलो लॉरिस के पास अपने विला में मूर्तिकला बनाई थी, जिसमें कुछ प्लास्टर मॉडलिंग को वस्तुओं के संयोजन में जोड़ा गया था। मीन्स इसको कास्ट करके प्लास्टर का उसमें मॉडलिंग करके फिर बाद में इसको ब्रॉन्ज में, ये देखिए अब आपको ज़्यादा क्लियर होगा कैसे। ये देखिए ध्यान से देखेंगे तो आपको, मैं और बड़ा कर देती हूँ। ये देखिए कार का हो गया, एक सीधे रखी है और एक दूसरी नीचे से रहे, ठीक है, सीधी और उल्टी हो गई, अलग अलग चीज़ें हैं इसमें। ये देखिए स्प्रिंग भी दिखाती हूँ मैं इसमें, ठीक है, ये देखिए इसकी जो टेल है इसको स्प्रिंग से बनाया है। तो ये किसका है, बबून एंड यंग, ये है हमारा पाब्लो पिकासो का, ठीक है। नेक्स्ट है मोकोलिटो या क्या तात्पर्य है, ठीक है, मोकोलिटो से क्या तात्पर्य है। मोकोलिटो या लकड़ी पर लिथोग्राफी बोलते हैं, ठीक। चूना पत्थर के बजाय इसमें किसमें लिथोग्राफी की जाती है, लकड़ी पर। प्रिंटिंग मैट्रिक्स के रूप में लकड़ी का उपयोग करके लिथोग्राफी के सिद्धांतों के आधार पर प्रिंट मेकिंग का ये एक रूप है। इसको सर्वप्रथम तकनीकी को जापान में प्रोफेसर सेसी ओजाकू द्वारा 1970 के दशक, दशक में मोकुरिटो नाम से विकसित किया गया था। अब इसमें हमें सारी चीज़ें आ जाती हैं क्योंकि पता है नेट में तो हमें हर तरीके के टर्म्स आने चाहिए, हर तरीके के टूल्स के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा हमें पढ़ना पड़ता है कि कौन सा, क्योंकि इतनी सारी टेक्निक है, अलग-अलग टूल्स भी हैं और अलग-अलग आर्टिस्ट ने भी अपनी अपनी कुछ इंडिविजुअल टेक्निक भी डेवलप कर ली हैं, तो उसके बारे में भी हमें पढ़ना है। नेक्स्ट है मोनो प्रिंटिंग में कितनी इमेज एक बार में निकाले जा सकते हैं। मोनो प्रिंटिंग प्रिंट मेकिंग का रूप है, आपको पता है। इसमें क्या होता है, रेखाएं या छवियां होती हैं जिन्हें केवल एक बार बनाया जा सकता है। क्वेश्चन पहले पूछा गया है मोनो प्रिंटिंग में हम क्या इसको, उसमें पूछा गया है कथन में, कथन बहुत आते हैं थर्ड पेपर में तो कथन ही बहुत आता था। तो इसमें पूछा गया है कि एक कितने मतलब एक बार में इमेज, तो इसकी एक खासियत क्या है, इसमें एक बार में केवल एक ही इमेज बनाया जा सकता है, ठीक है। उदाहरण क्या है, लिथोग्राफी, वुडकट और ईचिंग शामिल है। पेंटिंग या ब्लॉक पर कोलाज बनाकर एक ही छवि की कई प्रतियों को प्रिंट करने के बजाय केवल एक इम्प्रेशन बनाया जा सकता है। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, ये पहले पूछा गया है मोनो प्रिंटिंग में कितनी इमेज, तो एक इमेज। नेक्स्ट है cats name Sam and one blue pussy नामक बुक किस कलाकार की है, ठीक है। तो ये है बुक हमारी 1988 में लिखी थी एंडी वारहोल ने, ठीक है। ये आपको पता है कौन है, पॉप कला के निर्माता है, अमेरिकी कलाकार हैं, फिल्म डायरेक्शन में भी इन्होंने काम किया है। ये दृश्य कला आंदोलन में प्रमुख व्यक्ति थे, मीन्स इनका नाम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इनकी रचनाएं कलात्मक अभिव्यक्ति, विज्ञापन मतलब एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड और सेलिब्रिटी संस्कृति के बीच संबंधों का पता लगाती है। इनके लिए जो इनके काम है उसमें फोटोग्राफी है, सिल्क स्क्रीन है, फिल्में हैं, मूर्तिकला सहित अलग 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 मीडियम में काम किया है। कुछ प्रसिद्ध कार्यों में silk screen paintings, Campbell soup cans, ये नाम एक बार पढ़ लीजिएगा क्योंकि मैचिंग में नाम आते हैं इनमें से कई बार। मर्लिन डिप्स, प्रायोगिक फिल्में, एम्पायर और चेल्सी गर्ल्स, ठीक है। नेक्स्ट है Irish and American bar 1895 lithograph poster किस कलाकार का है, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन तो बहुत ही मतलब कॉमन हो जाता है कि लिथोग्राफ पोस्टर किसने बनाया था, किस कलाकार का है, क्योंकि कई बार हम कलाकार पढ़ते हैं, उसकी पेंटिंग्स पढ़ लेते हैं, मूर्तियाँ ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ ली, अगर मूर्तिकार है तो मूर्तियाँ पढ़ लेते हैं, चित्रकार है तो चित्र ज़्यादा पढ़ लेते हैं, बट उसने अगर और कुछ काम किए होते हैं तो कई बार वो हमसे मिस हो जाता है पढ़ना, या हमें पता नहीं होता है कि अच्छा इन्होंने लिथोग्राफ में भी काम किया था, बट हमें सारी चीज़ें पढ़नी है। ये देख लीजिए, पहले तो ये है, ठीक है, ये है प्रिंट, लिथोग्राफ प्रिंट, और ये किसका है, ये है हमारा हेनरी दी तुलुज लेत्रेक का, ठीक है, तुलुज लेत्रेक का है। एक फ्रांसीसी चित्रकार, प्रिंट मेकर, ड्राफ्ट्समैन, कैरिकेचरिस्ट है, हिंदी में लिखा है कैरिकेचरिस्ट, इंग्लिश में लिख दिया है, और इलस्ट्रेटर थे। इनका क्या है, इनका तो एक फेमस था मॉली रुज, ठीक है, ये 1889 में एक मतलब जगह थी मोली रुंज, फ्रांस में, वहाँ खोला गया था। पोस्टर की एक इन्होंने इसकी श्रृंखला बनाई थी, इसलिए ये मोली रुंज बहुत ज़्यादा पूछा जाता है निर्माण करने के लिए, मतलब इसके पोस्टर की एक श्रृंखला का निर्माण करने के लिए इनको असाइन किया गया था, ठीक है। एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट ये है कि ये मतलब जो हेनरी जी तुलुज लेत्रेक थे, ठीक है, तो तुलुज लोत्रेक का मतलब ये एक इनके बचपन में कुछ ऐसा हुआ, कुछ मिसहैपनिंग हुई, तो इनके ना पैरों में कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो ये आप इनको देखिएगा इसमें नेट पे भी डाल के, तो इनके पैर बहुत छोटे थे और मतलब देखने में भी बहुत अच्छे नहीं थे, एक तरीके से इनको देख के लोग हंसते थे, स्टार्टिंग में मजाक उड़ाते थे। बट क्या था, इन्होंने इनका काम इतना अच्छा था, इन्होंने बट बहुत ज़्यादा शराब वगैरह उस टाइम जो उसमें ही ये बहुत ज़्यादा मतलब अपने आप को बिज़ी रखते थे, तो वहीं पे जो एक तरीके से वो बोलते हैं ना वैश्या घर, इस टाइप में ये वहाँ जाते थे ज़्यादातर। तो इन सब के कारण ही ना इन इस उसी सब्जेक्ट को लेके फिर इन्होंने एक तरीके से फिर काम करना भी शुरू किया। बहुत अलग-अलग तरीके से आर्टिस्ट का जीवन होता है, किसी किसी के साथ बहुत ज़्यादा मिस वो हो जाता है कुछ बुरा, तो वो उससे ही फिर अलग कुछ दुनिया में चला जाता है, फिर वो दूसरे सब्जेक्ट चुन के फिर वो काम करता है, तो वो उनका इस तरीके का कुछ था। बट तुलूज लेत्रेक का एक और क्या शौक था, उन्होंने व्यंजनों का एक संग्रह बनाया था, ठीक है, जिसको उनकी डेथ के बाद उनके मित्र डीलर मॉरिस जायंट द्वारा एल आर्ट दे ला कुजिन, ये फ्रांसिस नाम है, के रूप में प्रकाशित किया, जिसको बाद में, इसलिए मैंने लिखा है अंग्रेजी में इसका अनुवाद हुआ था, द आर्ट ऑफ कुजिन के रूप में इसे पुनर्प्रकाशित किया गया था, ठीक है। अगर तो ऐसे भी आता है तो ये किसका है, तुलुज लोत्रेक का, ठीक है। लिथोग्राफी पोस्टर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस रहे हैं। मूल, ये जो मोलिन रुन्स, मोलिन रुन्स बोलते हैं, फ्रांस में है ये, इसके इन्होंने बहुत ज़्यादा सीरीज़ बनाई है इसकी। और एक जो ये फेमस मैंने इस पर लिखा हुआ है आयरिस एंड अमेरिकन बार, ठीक है, ये लिथोग्राफ इन्होंने बनाया। ये देखिए मोलिन रुन्स का पोस्टर 1891 का, ठीक है। नेक्स्ट है टाइपोग्राफी से रिलेटेड है, एक्स हाइट क्या होती है। एक्स हाइट क्या होती है, जब एक एक्स ऊंचाई एक टाइप फेस में बेस लाइन और उसकी जो निचली लाइन होती है उस उन दोनों के बीच की जो दूरी होती है उसको बोलते हैं। आमतौर पर यह फॉन्ट में अक्षर एक्स की ऊंचाई है, मीन्स जब हम एक्स लिखते हैं तो उसकी जो ऊंचाई होती है ना, जितने में वो एक्स हम लिखते हैं इंग्लिश की कॉपी में, जो अभी देखिए आपको दिखाते हैं, ये देखिए इस पिक्चर से ज़्यादा चीज़ें क्लियर हैं और इससे भी क्वेश्चन बनते हैं तो इसलिए मैंने पिक्चर लगाई है। देखिए एक्स हाइट क्या है, एक्स जो ऑलरेडी एग्जैक्टली एक्स लिखा हुआ है ना यहाँ से और इसके नीचे उसके बीच की इस जगह से और इस जगह के बीच की दूरी को हम बोलते हैं एक्स हाइट। ये जो रेड वाली लाइन है और इसके ऊपर जो स्लीपिंग लाइन है इस लिखा हुआ है एक्स हाइट बोलते हैं, ठीक है। फिर क्या है, दूसरी एक चीज़ इंपॉर्टेंट जो पूछी जाती है, ध्यान से देखिएगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, पिक्चर देख के ज़्यादा समझ में आता है। तो एक्स हाइट हमको पता चल गया, ठीक है। नेक्स्ट कई बार पूछा जाता है कि इसमें सेरिफ और सैन सेरिफ के बारे में मैंने पहले ही आपको बता दिया था। बेस लाइन कहाँ होती है, तो बेस लाइन तो ये पता चल गई, जो ये नीचे वाली ब्लू लाइन दिख रही है एक्स साइड में जो नीचे वाली वो हो गई बेस लाइन, ठीक है। कैप लाइन ऊपर वाली हो गई। और सेकंड चीज़ एक और है, कैप हाइट अगर पूछता है तो देखिए एस में जो स्टार्टिंग का ये जो इतना डिफरेंस है, और ये कई बार मीन्स वो अल्फ़ाबेट के दे के भी, पर्टिकुलर अल्फ़ाबेट दे के भी तब पूछता है। जैसे ओ के ओ बना है, ओ में जो ये गैप है पूछता है कि इसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं हम काउंटर, ठीक है। ये सारी चीज़ें पूछी जाती है। आर में जैसे दिया है तो इसमें क्या हो गया, शोल्डर। नीचे का जो आर में जो ये बे, बेस लाइन है इसको बोलते हैं स्टेम। डिसेंडर किसे बोलते हैं, जब किसी अल्फ़ाबेट का जो नीचे वाला पार्ट होता है एसेंड डिसेंडर, और ऊपर वाले पार्ट को बोलते हैं एसेंडर। जैसे एच में आप देख सकते हो एसेंडर जाता है और पी में क्या आता है, डिसेंडर आता है, ठीक है।
ये आपको सारी चीज़ें इसमें से आपको क्लियर हो जानी चाहिए I think. और ये बहुत बार पूछा गया है क्योंकि इसके क्वेश्चन भी बहुत आते हैं, टाइपोग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन भी बहुत सारे बनते हैं, ठीक है। सेरिफ, सैन सेरिफ हो गया, डिसेंडर असेंडर पूछा गया है कई बार, एक्स हाइट पूछा गया है, बाउल पूछा गया है, काउंटर पूछा गया है। इसमें से ज़्यादातर चीज़ों के बारे में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो ये एक पिक्चर मुझे मिली तो मैंने इसमें लगाया कि ताकि आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएं, ठीक है। एक्स हाइट तो एक्स के नाम से ही आप याद रख लोगे कि एक्स हाइट क्या होती है। जब हम इमेजिन भी कर सकते हैं कि एक्स हाइट में जब हम एक्स लिखते हैं तो वो जितना स्पेस होता है वो होता है हमारा एक्स हाइट, ठीक है। नेक्स्ट है गूगल का मुख्यालय कहाँ पर है, ठीक है। अभी लास्ट कई सालों से ये है कि अब जितना भी जैसे गूगल है, अमेज़ॉन है, ट्विटर है और माइक्रोसॉफ्ट है, ये जितनी भी कंपनियां हैं इनसे रिलेटेड चीज़ें बहुत पूछी जाने लगी हैं। इसका क्या है, तेईस साल पहले चार सितंबर 1998 को मेनलो पार्क कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका मुख्यालय है, ठीक है। इसका स्टार्टिंग कैसे हुआ था गूगल का, दो मतलब फ्रेंड थे वो पीएचडी कर रहे थे, नाम था लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन। इन लोगों के द्वारा पीएचडी कर रहे थे, कहाँ पे, कैलिफोर्निया से। वहाँ के ये स्टूडेंट थे और उन्होंने ही इसका स्टार्टिंग किया था। इसके एक चीज़ और है, 2001 से 2011 तक एरिक स्केमिड ये सीईओ थे गूगल के। उसके बाद क्या हुआ, सुंदर पिचाई आपको पता होगा, जिनका नाम पिचाई सुंदरराजन है, जिन्हें सुंदर पिचाई के नाम से जाना जाता है, ठीक है। सीईओ हैं, सबको पता होगा, जो एक भारतीय, मीन्स ये भी याद रखने वाली बात है कि वो भारतीय हैं, अमेरिकी व्यापार कार्यकारी हैं। वह अल्फ़ाबेट इंक और इसकी सहायक गूगल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं, ठीक है। अब इसमें से दो तीन चीज़ें और देख लेते हैं। एक तो ये कि इसमें गूगल में कौन सा वो फॉन्ट यूज़ किया गया है, तो गूगल में हमारा सैन सेरिफ फॉन्ट यूज़ किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कलर कौन कौन से हैं, ब्लू, रेड, येलो और ग्रीन। थर्ड एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, फांग, ये पूछा जाता है। FAANG means Facebook, Amazon, Apple, Netflix and Alphabet, ये कंपनियां हैं पांच, इनके बारे में पूछा जाता है। ये टॉप फाइव कंपनी, फांग अगर आता है तो Facebook, Amazon, Apple, Netflix and Alphabet, ये कंपनियां हैं। नेक्स्ट है ग्रेफिटी से आप क्या समझते हैं, ठीक है। इस समय ग्रेफिटी बहुत ज़्यादा अब मॉडर्न टाइम में हम देख रहे हैं कि जगह जगह ग्रेफिटी का यूज़ किया जाता है। ग्रेफिटी बेसिकली क्या होता है, जब हम दीवार पर, बाहरी दीवारों पर कोई काम करते हैं, कुछ ड्रॉ करते हैं, कुछ बनाते हैं दीवारों पर, भित्ति पे, जो एक तरीके से पब्लिक इन्वायरमेंट में होता है। मीन्स जब हम जाते हैं कई बार तो हमने देखा है दीवारों पे बहुत बड़े बड़े पोस्टर या कुछ सोशल मैसेज जिससे जाता है ना, एक अच्छा मैसेज जाता है, कुछ इस टाइप से बनाते हैं ताकि हमारा मतलब सुंदर भी लगता है और वो जगह भी और अट्रैक्टिव हो जाती है। तो किसी दीवार या अन्य सतह पर बिना अनुमति के सार्वजनिक दृश्य का निर्माण करना ग्रेफिटी होता है, ठीक है। ग्रेफिटी भित्ति पे ही होता है मोस्टली। एक विवाद, मतलब विवाद इसलिए है कि कई बार दूसरे देशों में अधिकांश देशों ने इसको संपत्ति के मालिक और नागरिक अधिकारियों द्वारा अनुमति के बिना संपत्ति को चिन्हित करने या चित्रित करने को, मतलब उन्होंने इसको सही नहीं माना कि एक अपराध है कि आप कैसे किसी भी वॉल पे जाके इसको कुछ बना सकते हैं। बट अब धीरे धीरे क्या है, इसको बहुत ज़्यादा मान्यता मिलने लगी है। मीन्स है इस तकनीकी का उपयोग मुख्य रूप से कुम्हारों द्वारा किया जाता था। अपने पात्र को चमकाते थे, फिर उसमें एक डिज़ाइन को खरोचते थे। मतलब स्टार्टिंग कैसे हुई कि पहले हम मतलब पात्र में कुछ उन्होंने खरोच के उसको बनाया। प्राचीन काल में दीवारों पर किसी नुकीली चीज़ से भित्ति चित्र उकेरे जाते थे, हालांकि कभी-कभी चाक या कोयले का इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। ये देखिए उकेर कर एक तरीके से, अब तो वो अलग-अलग टेक्निक आ गई हैं कलर से, और भी बहुत तरीके से दीवारों पे बड़े-बड़े काम होते हैं, ठीक है। मेन क्या स्टार्टिंग कहाँ से हुई, कुम्हारों द्वारा इसका स्टार्टिंग किया गया, पात्र को चमकाते थे, फिर उसमें एक डिज़ाइन को जब वो खरोचते थे ना, तो ऐसे ही लोगों ने क्या किया, बाद में दीवारों पे खरोच खरोच के फिर उस पर डिज़ाइन बनाने लगे, फिर उस पर कलर करने लगे, तो वो एक टेक्निक जैसी डेवलप हो गई, ठीक है। तो ये हो गई हमारी ग्रेफिटी। ये देखिए मलेशिया कुआलालंपुर में ये बनाई गई ग्रेफिटी, ऐसे हम बहुत जगह अब देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट है रेयोग्राफी का आविष्कार किसने किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, मनरे, ठीक है। अमेरिकी ब्रिटिश कलाकार थे, अमेरिकी दृश्य कलाकार थे, जिन्होंने अपना मतलब उनका ज़्यादातर टाइम पेरिस में बीता और किस आंदोलन से पहले जुड़े थे, दादा और अति यथार्थवादी आंदोलन में उनका बहुत ज़्यादा योगदान था, ठीक है। उन्होंने अलग-अलग मीडियम में भी काम किया, खुद को सबसे मतलब सबसे ज़्यादा अपने आप को एक आर्टिस्ट के रूप में ही मानते थे। उन्होंने क्या किया था, फोटोग्राफी में एक नई टेक्निक विकसित करी थी तो और वो उसी के लिए सबसे ज़्यादा फेमस रहे हैं। अगर नाम आता है रेयोग्राफी का तो मनरे का नाम ही सबसे पहले आता है, उन्हीं का नाम लिया जाता है। ये क्या आते हैं एक तरीके से फैशन से रिलेटेड जो बहुत ज़्यादा और उसके पोर्ट्रेट फोटोग्राफर थे। इन्होंने क्या किया था, रेयोग्राफी का आविष्कार किया था। रेयोग्राफी क्या होता है, एक तरीके से इसमें क्या करते हैं, बिना कैमरे का यूज़ किए, मतलब कैमरे का इसमें यूज़ नहीं करते हैं और उसके बाद देखो फोटोग्राफिक प्रिंट होते हैं एक तरीके से, जो वस्तुओं और अन्य तत्वों को फोटो सेंसिटिव पेपर पर रखकर कैमरे के उपयोग के बिना ही उसको प्रकाश मतलब उस पर हाईलाइट करते हैं। एक तरीके से पेपर होता है ये देखिए, और उस पर फिर जहाँ पे उन्हें फोकस देना होता है वो पेपर जो होता है वो फोटो सेंसिटिव होता है, उस पर रख के ये बनाते थे। तो ये एक ऐसी टेक्निक है जो बिना उसके यूज़ के फ़ोटो फ़ोटो क्या होता है, कैमरे के यूज़ के प्रिंट इसमें लिए जाते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, जैसे कि मतलब ये डिपेंड करता है कि कैसे उसकी ट्रांसपेरेंसी है, जिस जहाँ हमें मतलब जहाँ कागज़ के जिस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा प्रकाश नहीं है तो क्या होता है वो सफ़ेद सफ़ेद दिखाई देने लगते हैं, और जो धुंधली होती हैं कई जगह, तो वहाँ पे वो ग्रे जैसा दिखाई देने लगता है। तो इसमें बेसिकली क्या होता है, कैमरे का उपयोग किए बिना ही हमें फोटोग्राफिक प्रिंट टेक्निक है ये। ये देखिए, ये इसके लिए फेमस कौन थे हमारे, मन रे। नेक्स्ट है आरबी भास्करन प्रसिद्ध हैं। आरबी भास्करन क्या हैं? आरबी भास्करन चेन्नई के कलाकार हैं, ठीक है। एक बच्चे के रूप में इनकी मतलब प्रेरणा उनके मामा नमा शिवयम पिल्लई थे, जिनका मतलब वो क्या करते थे, उन 1930 के टाइम में वो फिल्म बैनर को चित्रित करते थे, ठीक है। फिल्म बैनर को चित्रित करते थे, उनसे बहुत ज़्यादा प्रेरित हुए थे। एक बार उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बोला था, पहले स्टार्टिंग में उनसे पूछा जाता था, पूछा गया किसी उसमें तो उन्हें क्या बनना है, तो उन्होंने अपने मामा को, मामा से इतने ज़्यादा इंस्पायर थे, देखा उनके काम को, तो वो उनको ये लगता था कि नहीं मैं बस, मैं जब बड़ा होऊंगा तो मैं भी बस बैनर ही पेंट करूँगा। तो वो बचपन की जो उनकी चीज़ें थी, फिर वो धीरे धीरे बड़ी, बड़े होने पे उन्होंने मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा काम करना शुरू किया, नेचर से बहुत ज़्यादा प्रेरित हुए थे, क्योंकि और उन्होंने एक मतलब आम जो जनता होती है मनुष्य, उससे सबसे प्रेरित होकर काम किया। फिर क्या था उनके लिए किसी भी कला में मतलब बैलेंस होना और बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। अलग अलग मीडियम में काम किया, ठीक है। ललित कला अकादमी के पूर्व अध्यक्ष भी थे, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ चेन्नई के प्रिंसिपल भी थे। इस इनका इम्पोर्टेंट इसलिए है, कैट कपल फेमस सीरीज़ है। कपल सीरीज़ के बारे में एक बार पूछा गया है पहले नेट में, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लगाया है थोड़ा इनका डिटेल। कैट की इन्होंने बहुत ज़्यादा बनाया हुआ है, इनकी सीरीज़ है कैट की और कपल की, ठीक है। ये देखिए। नेक्स्ट है हमारा नाइनटीन नंबर का ढोकरा तकनीक होती है, ठीक है। ढोकरा तकनीक क्या होती है? डोकरा या ढोकरा, इसे डोकरा भी कहा जाता है। इसे लॉस्ट वैक्स टेक्निक या खोई मोम कास्टिंग तकनीक का उपयोग करके अलौह धातु की ढलाई की जाती है। इस ढलाई का उपयोग इंडिया में 4000 अधिक वर्षों से पहले किया जा रहा है, जब हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन में टाइम था, उस टाइम से इसका यूज़ किया जा रहा है। जो मोहनजोदाड़ो नृत्यांगना मिली थी वो भी इसी टेक्निक की थी, जिसे लॉस्ट वैक्स प्रोसेस या ढोकरा भी बोलते हैं। ढोकरा एक डामर जनजाति है, एक तरीके से ये जनजातियों का है था पश्चिम बंगाल और उड़ीसा की, ठीक है। जो पारंपरिक धातुकार हैं उनकी ही ये तकनीकी थी और उनकी जनजाति के नाम पर ही इसे ढोकरा धातु की ढलाई कहते हैं। जनजाति झारखंड से पश्चिम बंगाल और उड़ीसा तक फैली हुई है, ठीक। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, पिक्सर मूवी स्टूडियो कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन मैचिंग में आया हुआ है कि पिक्सर मूवी ऐसे करके अलग अलग स्टूडियो दिए हैं, अलग अलग जगह दी हैं और उनसे मैच करना था। तो पिक्सर मूवी स्टूडियो कहाँ पर स्थित है? पिक्सर मूवी स्टूडियो या ऐसे भी पूछता है, ये तो पूछा था कि पिक्सर मूवी बस दिया था और नेक्स्ट में पूछा है कि इससे मैचिंग करो। तो पिक्सर मूवी है क्या? तो पिक्सर मूवी एक स्टूडियो है, कहाँ का है? अमेरिकी कंप्यूटर एनिमेशन स्टूडियो है, ठीक है।
हाँ, इसके लिए क्या है, समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से सफल कंप्यूटर एनिमेटेड पिक्चर मतलब मूवियों के लिए जाना जाता है। यह एमरीविल कैलिफोर्निया में स्थित है और जो वॉल्ट डिज्नी है कंपनी, उसके जो वो है फाउंडर हैं, उनके वॉल्ट डिज्नी स्टूडियो की सहायक कंपनी भी ये है पिक्सर मूवी स्टूडियो। ठीक है, ऑनर कौन है? Steve Jobs. तो ये थे हमारे आज के ट्वेंटी क्वेश्चन। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे होंगे। अगर इसमें से कोई भी कंफ्यूजन, कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछिएगा। मैं जितनी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ बता पाऊँ वो चीज़ें मैं यहाँ पे क्लियर कर देती हूँ, बट अगर कुछ छूट जाता है और कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इस समय टाइम बहुत कम बचा है, आज ट्वेंटी फोर हो गई है, बहुत कम टाइम में ही नेट का एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से ऐसे ही करते रहिए। इस टाइप के क्वेश्चन बस आपके लिए एक बेस है। मुझे ऐसा तो कुछ ज़रूरी नहीं होता है कि कोई वही क्वेश्चन आ जाए पर्टिकुलर, बट एक आइडिया मिलना बहुत ज़रूरी है। मे बी मैंने एक क्वेश्चन आपको बताया पिक्सर मूवी स्टूडियो, आपने इससे चार क्वेश्चन नेट से सर्च किए, या बुक्स में तो बहुत कम होता है ये सारी चीज़ें, हमें ज़्यादातर इंटरनेट से ही पढ़ के निकाल के अपने नोट्स बनाने पड़ते हैं। तो ऐसे अलग अलग करके आपको क्वेश्चन मिल जाते हैं। आपने एक स्टूडियो देखा, आप उससे रिलेटेड कई और स्टूडियो के बारे में लिख सकते हो कि ये स्टूडियो यहाँ पे है या ये एनिमेशन से रिलेटेड है। बेसिकली क्या होता है कि फिल्म इंडस्ट्री या किसी एनिमेशन से रिलेटेड, किसी कार्टून से रिलेटेड या एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड, इसके आसपास की चीज़ें बहुत ज़्यादा मतलब आने के चांसेस रहते हैं। तो ये आज के हमारे ट्वेंटी क्वेश्चंस हो गए। अब मैं नेक्स्ट फिर से कोशिश करूँगी बहुत जल्दी वीडियो बनाने की कि फिर से मैं इस टाइप के ही ट्वेंटी क्वेश्चन और लेके आऊँगी आप लोगों के लिए। आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। कमेंट्स करते हैं तो मुझे भी अच्छा लगता है, मुझे लगता है कि हाँ आप लोग को अच्छा लग रहा है। और किस टाइप के क्वेश्चन और आपको मतलब जिसमें मेरी मैं हेल्प कर सकूँ आप लोगों के लिए, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। मैं वैसे क्वेश्चन लाने की कोशिश करूँगी क्योंकि टाइम तो कम बचा है, बट ज़्यादा से ज़्यादा कवर करना चाहेंगे हम। ठीक है, चलिए मिलते हैं अब अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।